हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने अपने खुद की परसनल हेयर टिप्स शेयर कर रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपको अपने बाल ब्लैक, स्मूथ, और शाइनी, और सिल्की बनाने हैं, तो आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, बस आपको एक लोहे का बा इसमें महंदी डाले जितना अमाउंट आपको चाहिए, अगर आपके बाल बड़े हैं, तो आप जितना भी आपके बालों में लगती हूँ, आप उतना लीजिए, और मेरी फेवरेट महंदी है नीहा, नुपूर, ये बहुत अच्छी होती है, सच में, और आप इसमें सिर् गोलिए, और इसे पूरी रात के लिए, ओवरनाइट, इसे मिक्स करके रख दीजिए, और बीच बीच में जब भी आपको अगर टाइम मिलता है, तो प्लीज आप इसे मिला दीजिए, या मिक्स कर दीजिए, स्पून से चला दीजिए, जितना भी आपको टाइम मिलता है, आप अपने, मतलब कुछ लोग होते हैं कि बहुत ड्राई लगाते हैं, कुछ होते हैं बहुत थोड़ी गीली लगाते हैं ताकि बाल ना इलज हैं या उलज हैं, ठीक है, तो मैं आपसे यही कहूंगी, कि आप सिर्फ इसमें पानी डालिए और इसे पूरी रात के लिए घोल क कर रख दीजिए, ताकि यह मतलब पूरी रात में अगर आप इसे कभी-कभी चला देते हैं, जब भी उठ रहे हैं या फिर दिन में घोल रहे हैं, कभी भी घोल दीजिए, मतलब इसे एक दिन के लिए रख दीजिए, और आप इसे लगाईए रात में, क्योंकि मैं इसे दि महंदी रात में 12 बज़े लगाती है और सुभा जितने बज़े उठती हूं उसी टाइम धुल देती हूं और यह महंदी इतनी अच्छे हो जाती है इस लोहे के बाउल में एकदम ब्लैक और बालों पर जब आप लगाते हैं और उसको और मेरी एक यह रिक्वेस्ट है कि अगर आप महंदी करने के बाद ऑईल करते हैं तो प्लीज ऑईल ना लगाएं क्योंकि उससे बाल अच्छे नहीं होते बुरे हो जाते हैं सिर्फ आप महंदी लगाए यह वाश करिए दन आप तुरंत शैंपू कीजिए मतलब आप यह मत करिए कि आप ऑईल लगा रहे हैं तन शैंपू कंडिशनर जो भी अपलाई करते हैं अपलाई करिये आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे दो दो बार तेल लगा कर या फिर कलर निकल जाएगा ऐसा कुछ नहीं करना है प्लीज अगर आपको अपने बाल अच्छे करने हैं काले स्मूथ और बहुत शाइनी और लंबे घने क्योंकि आप मेरी अधर वीडियो में देख लीजेगा मेरे बाल बहुत अच्छे हैं बलाक हैं और बहुत नेच्रली बलाक हैं वो जस्ट बिकॉज अफ इसी की वज़े से हैं आप प्लीज यही देखिए बस सिर्फ पानी मिक्स करी और आप इसको पूरी र कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चानल थैंक यू सो मच बाइबाइ